हाई फ्रेंस आज हम एक्सल में सीखिंगे की आप फिक्छ एसेट में यहाँ पर ठ्रेशिम कैसे क्äंकवीड करेंगे दिके सब्सद्स पहले हम जानते की फिक्स एसेट क्या होता है और आप कंपनी में कोई ऐसा समान करेते हैं जैसे की कार हो गया एसी हो गया जो आप अपने ले खरीते कंपनी के लिए खरीते कर्स्टमर को बेचने के लिए नहीं खरीते इन सब को हम कहते हैं fix asset तो fix asset की सबसे बेकारी यही होती कि जैसे जैसे साल बीटते हैं इनके जो value होती है वो कम हो जाती जैसे कि मान दीजे अगर आपने एक कार खरीदी तो अगले साल उसकी जो value कम हो जाएगी next to next year उसकी value और कम होगी तो इस तरह से value कम हो जाएगी तो इसी को हम कहते है depreciation तो यह depreciation कैसी calculate किया जाता है एक्सेल में चलिए हम सीखते है तो चलिए हमारे पास यहाँ पे एक छोटा से example है इस example के basis में समझते हैं assume करते कि हमने एक second hand car खरीदी जिसकी price 90,000 है salvage value इसकी 5000 है salvage value का मतलब यह होता है कि जब इस car की जो life है जब पूरी हो जाएगी तो जो इसका sale price है estimated वो 5000 होगा life in year इस second hand की जो life है वो 5 साल की है तो हम को क्या करना है यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने 5 साल लिखे 1,2,3,4,5 तो एक साल बाद इसकी value क्या होगी दो साल बाद क्या क्या होगी, तीन के बाद क्या होगी, चार के बाद क्या होगी, पांच ही बाद क्या होगी, यहाँ पर हम calculate करें लेत इस car की जो value वो आके क्या होगी तो इसे हम select करेंगे formula लगाएंगे equal to db यानि की depreciation इसे हम select करेंगे उसके बाद पूछ रहा है cost तो यह रही cost अब देखे cost select करने के बाद आपको अपनी keyboard से f4 दबाके से lock करना होगा अब lock क्यों किया जाता है देखे अगर आपको एक cell को कई cell करेंगे तो जब इस formula को आप drag करेंगे तो पहले साल का तो calculate हो जाएगा निकिन दूसरे से लिकर पांचवे के बीच में error आ जाएगा तो ऐसे में जिस cell से आपको multiply करना है दूसरे cell में उस cell को आपको f4 keyboard में दबाके lock करना होता है तो हमने यहाँ पे lock कर दिया उसके बाद इसके बाद फिरसे stay फॉर्ड दबाके से lock करेंगेณ कॉमा देंगे life हुई फिरसे फिरसे फॉर्ड दबाके से lock करेंगे कॉमा देंगे इस तो हमें एक साल के बाद second hand जो car आपके खरीदी ती इसकी value जानी है तो आप one select करेंगे इसके बाद bracket बन करेंगे और enter करेंगे enter करने के बाद आपको इस formula को नीचे यहाँ पर drag करना है तो जैसे आप drag करेंगे आप देख सकते कि हर साल के last की इसकी value लिकल आगी यानि कि एक साल बाद इस car की value यह होगी दूसरे साल यह होगी तो पहले साल से लेकर 5 साल तक हर साल के बाद में जो car की value है calculate होके आगी है तो इस तरह से इस formula की मदद से आप किसी fixed asset में depreciation यहाँ पर calculate कर सकते हैं तो अगर आपको वीडियो पसंदा है वीडियो को like करेगा शेयर करेगा चैनल सस्क्राइब करेगा